So hey guys, this is Vaibhav, a first year MBBS student at VMMC and Safdarjung Hospital, Delhi. So आज हम लोग बात कर रहे होंगे बेसिकली NEET 2025 एस्पिरेंट्स के बारे में कि तुम्हारे 11th के जो Backlogs क्रिएट हो गए हैं उन्हें तुम्हें कैसे कवर करना है। ठीक है, अब मैंने एक पोल डाला था कि 11th के अगर जो Backlogs हैं क्या वो तुम्हारे हैं कि नहीं, तो उसमें दो घंटे के अंदर साढ़े तीन हज़ार के आसपास वोट्स आए, जिसमें से लगभग 75% ने कहा कि हाँ हमारे 11th के Backlogs अभी हैं। अब तुम इससे देख सकते हो कि ऑलमोस्ट हर एक बंदे का जो बैकलॉग है वो कभी ना कभी क्रिएट तो होता ही है। ठीक है, लेकिन एक टॉपर में क्या चीज़ अलग होती है, वो होती है कि वो उन Backlogs को कवर कर जाता है, वो उन Backlogs को टाइम रहते कवर करता है, अच्छे से रिवाइज कर लेता है और तभी वो असलियत में टॉपर बन पाता है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे टाइमलाइन वाइज बात नहीं कर रहा हूँ कि तुम्हें कब क्या पढ़ना है वो सब बात नहीं करूँगा, उसके लिए मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ अच्छे से। ठीक है, अगर तुम वो देखना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो देख सकते हो। यहाँ पे मैं मेन कोर बैकलॉग को कवर करने वाली टेक्निक्स की बात करूंगा कि बैकलॉग चाहे तुम्हारा 11th का हो चाहे किसी भी तरह का बैकलॉग हो, उसको कैसे कवर करना है और मेन बात कि उसको वापस आने से कैसे रोकना है, उसको रेजिस्ट कैसे करना है तुम्हें। ठीक है, तो शुरू करते हैं, लेट्स बिगिन। तो मैं सबसे पहले तुम्हें ओवरव्यू दे देता हूं। तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं कि तुम्हारा लॉन्ग टर्म विजन क्या होगा, उससे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स बताऊंगा। ठीक है, उसके बाद फिर मैं बात करूंगा बेसिकली बैकलॉग को कंप्लीट करने वाली टेक्निक्स क्या हैं। ठीक है, चार पांच टेक्निक्स मैं तुम्हें बताऊंगा, उनमें से जो तुम्हें अच्छी लगे, जो तुम्हें सूटेबल लगे, उसको तुम अप्लाई कर सकते हो अपने ऊपर। ठीक है, उसके बाद मैं वो टेक्निक्स बताऊंगा जिससे तुम Backlogs को वापस आने से रोक पाओ। ठीक है, तो शुरू करते हैं पहले पॉइंट के साथ। पहला पॉइंट है कि डमी वर्सेस रेगुलर स्कूल। अब इसका भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है कि तुम अपने Backlogs को किस तरह से कवर करोगे। ठीक है, ऑब्वियसली अगर तुम डमी स्कूल करोगे तो तुम्हें Backlogs को कवर करने के लिए ज़्यादा टाइम मिलेगा as compare to regular school. ठीक है, और मैं तुम्हें क्या सजेस्ट करूंगा, मैं सजेस्ट करूंगा कि तुम डमी स्कूल के साथ ही जाओ अगर तुम जा सकते हो तो, बिकॉज बोर्ड्स के लिए तो तुम आखिरी के टाइम में ही पढ़ रहे होगे वैसे भी। ठीक है, तो अभी का टाइम अगर तुम फुल्ली अपने जो भी 11th के Backlogs हैं और जो 12th है उसको कवर करने पे ध्यान दो तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ज़्यादा एफिशिएंट रहेगा तुम्हारे लिए। ठीक है, अब जो दूसरा पॉइंट है वो इससे कहीं ना कहीं रिलेटेड है कि ऑनलाइन पढ़ना है या ऑफलाइन पढ़ना है। अब इस पे ना सालों से अलग अलग तरह की डिबेट्स चलती आ रही है, मैं उसमें डीप डाइव नहीं करूंगा, मैं बस यहाँ पे अपना ओपिनियन दूंगा, तुम्हें देखना है कि क्या वो तुम्हारे लिए सूटेबल है तो तुम उसको अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो तुम जो, जो दूसरी साइड है वहां जा सकते हो। ठीक है, अब मैं कहना चाहूंगा कि तुम ऑनलाइन ही पढ़ो।
मैं उसके रीजंस भी तुम्हें बताता हूँ क्यों। बिकॉज ना देखो अगर तुम अपनी 11th वेस्ट कर चुके हो तो तुम्हारे पास पहले से ही काफ़ी टाइम कंस्ट्रेन है, ठीक है। अब तुम्हें 11th भी अपनी कंप्लीट करनी है विद 12th, तो उसके लिए तुम्हें कहीं से तो टाइम सेव करना पड़ेगा, और वो तुम कर, तब कर सकते हो जब तुम ऑफलाइन नहीं जा रहे हो, तुम आने जाने का जो अपना टाइम है वो तुम बचा पाओगे वहाँ पे, ठीक है। और ऑनलाइन में एक और चीज़ ये भी रहती है कि तुम ऑनलाइन में अपने हिसाब से जब तुम लेक्चर देखना चाहो तब देख सकते हो, कि अपना जो शेड्यूल है उसमें तुम लेक्चर डाल सकते हो, नहीं तो वहाँ पे तुम्हें कोचिंग का जो शेड्यूल है उसमें अपने आप को डालना होता है, ठीक है। तीसरी चीज़ ये भी रहती है कि अगर तुम इस तरह के बंदे हो जिस तरह का मैं था, कि जो अपने आसपास की सराउंडिंग से बहुत जल्दी अफेक्ट हो जाता है, यानी कि जो पीयर प्रेशर में, पीयर जैसा कर रहे हैं वैसा करने में बहुत जल्दी इन्वॉल्व हो जाता है, तो तुम्हें ऑनलाइन जाना चाहिए। वो तुम्हारे लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन होगा कि तुम अपने हिसाब से जो करना चाहते हो वो कर पाओगे, ठीक है। अब आते हैं 3rd पॉइंट पे। अब 3rd पॉइंट है रिवीजन। अब तुम सोच रहे होगे कि रिवीजन और Backlogs का क्या रिलेशन है, तो काफ़ी अच्छा रिलेशन है। बिकॉज देखो Backlogs कवर करना बड़ी बात नहीं होती है, Backlogs तुम कवर कर लोगे तुम लेक्चर देख के, लेकिन तुम क्या करोगे, तुम रिटेन नहीं रख पाओगे उसको। क्यों? क्योंकि तुमने उसे रिवाइज नहीं किया हुआ होगा। क्यों? क्योंकि तुम्हें उसके लिए टाइम नहीं मिला होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को मैं इसलिए पहले हाईलाइट कर रहा हूँ कि तुम बैकलॉग कंप्लीट करने जाओ उससे पहले अपना माइंडसेट बनाना है कि तुम्हें उसे रिवाइज भी करना है, ठीक है। अब रिवीजन ऐसी चीज़ है कि मतलब तुमने किसी चीज़ को कितनी भी अच्छे से पढ़ा पहले टाइम में, लेकिन तुम जब तक उसे रिवाइज नहीं करोगे तुम उसे भूल जाओगे अगले टाइम तक, ठीक है। और रिवीजन के लिए ना मैं तुम्हें एक टूल सजेस्ट करना चाहता हूँ जो कि बिल्कुल फ्री है, और वो है Quizlet। अब इसमें तुम क्या कर सकते हो, इसमें तुम Flashcards के थ्रू रिवीजन कर सकते हो। अब Flashcards से रिवीजन करना एक्टिव रिकॉल के लिए बहुत अच्छा होता है, इससे जो तुम्हारी प्रोसेस करने की स्पीड है वो इंक्रीज करेगी। और इसमें क्या कर सकते हो तुम, जैसे जो चीज़ तुम्हें आती थी, ठीक है, उसको तुम राइट की तरफ स्लाइड करो, और जो तुम्हें नहीं आती थी उसके लिए तुम उसको लेफ्ट की तरफ स्लाइड कर दो, तो इससे तुम्हारा एनालिसिस भी आ जाएगा कि तुम्हें क्या आता था, क्या तुम भूल गए थे, ठीक है। और एक और अच्छी चीज़ ये है कि तुम बिल्कुल फ्री में ही अपने जो Flashcards हैं वो भी इसमें क्रिएट कर सकते हो और उनको भी तुम यूज़ कर सकते हो अपने रिवीजन के लिए, जिससे ये तुम्हारा जो रिवीजन है उसको बहुत टाइम एफिशिएंट बना देगा। कि तुम्हें लगा कि ये दो चार टर्म्स हैं जिनमें मैं बार बार कंफ्यूज करता हूँ, तुमने वो उस टर्म को लिखा, उसकी डेफिनेशन लिखी और उसका Flashcard बना दिया। अब तुम उसको रिवाइज कर सकते हो जब भी तुम चाहो, ठीक है। सो, इसमें मैंने भी ट्राई करने के लिए कुछ Flashcards क्रिएट किए हैं, मैं तुम्हें लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तुम वहां से Quizlet डाउनलोड कर सकते हो। और उसके बाद जो तुम Vaibhav golani Flashcards लिखोगे तो तुम्हें वहां पे जो मेरे क्रिएट किए हुए Flashcards हैं उनको देख के तुम एक आइडिया ले सकते हो किस तरह से तुम्हें Flashcards क्रिएट करने हैं, ठीक है। तो जाके चेकआउट जरूर से कर लेना, ठीक है। इसके अलावा तुम अपने नोट्स जरूर से बनाना, बिकॉज जो नोट्स हैं उन्हीं से तुम एट द एंड रिवाइज कर रहे होगे सब चीज़ों को, इसलिए नोट्स बहुत ज़रूरी है, चाहे तुम वन शॉट से पढ़ो चाहे तुम किसी भी तरह से पढ़ो, लेकिन शॉर्ट नोट्स या नोट्स ज़रूर से बनाने हैं, ठीक है। तो अब आते हैं इस वीडियो के मेन पार्ट पे, जो कि है Backlog Covering Techniques, ठीक है। तो पहली टेक्निक जो मैं बताऊंगा वो है 15 आवर रूल। अब इसमें क्या करना है, अब, अ, मैं एग्जाम्पल पहले बताऊंगा तुम्हें कि जो डमी स्कूल है उनका क्या करना है, फिर रेगुलर स्कूल वालों को क्या करना है वो भी बता दूंगा, ठीक है। तो ऐसा सपोज करते हैं कि तुम वीक डेज में 5 में से 4, अ, दिन ही पढ़ पा रहे हो, ठीक है, अपने जो बैकलॉग है उसके लिए, और तुम हर दिन 1.5 घंटा दे रहे हो, तो टोटल तुमने कितने निकाले, 6 घंटे। उसके बाद तुम वीकेंड्स पे किसी तरह से 9 घंटे निकाल पा रहे हो, टोटल हर एक वीक में तुम कितने निकाल पाओगे, 15 घंटे, ठीक है। और मैं सपोज कर रहा हूं कि अभी से अगर तुम आगे के 10 महीने भी लेके चलो इसी चीज को, ठीक है, तो तुम्हारे पास कितने वीक्स हो जाएंगे, तुम्हारे पास 40 वीक्स हो जाएंगे, ठीक है। और 15 घंटे एक सफिशिएंट टाइम है तुम किसी एक पर्टिकुलर चैप्टर को कवर करने के लिए जो दोगे, ठीक है। तो इस तरह से तुम कितने टोटल चैप्टर्स कवर कर पाओगे, 40 चैप्टर्स। और अगर तुम्हारी पूरी 11th भी तुम देखो तो उसमें सिर्फ 41 चैप्टर्स ही हैं, ठीक है। तो इस इक्वेशन में पूरी तरह से तुम आसानी से रिलाई कर सकते हो अपना जो भी बैकलॉग है उसको कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। अब जो रेगुलर स्कूल वाले हैं उनको क्या करना है, उनको जो ये वीक डेज पे वो डेफिनेटली 1.5 घंटा नहीं निकाल पाएंगे, उनको उसको वीकेंड्स पे कंपनसेट करना पड़ेगा। उनको 7.5 घंटे, अ, हर, अ, हर एक सैटरडे संडे पे निकालना पड़ेगा किसी तरह से, ताकि वो जो ये इक्वेशन है उसमें अच्छे से सेट कर पाए खुद को। इसके बाद जो नेक्स्ट टेक्निक की मैं बत-, बात कर रहा हूँ वो है ट्वेल्थ सराउंड मॉडल। अब ये अभी तक, अ, कोई नहीं बताता आ रहा है ट्वेल्थ सराउंड मॉडल, ये मैं खुद की तरफ से ही बता रहा हूँ तुम्हें, ठीक है। बेसिक जो चीज़ है वो सेम है, वो ये है कि तुम्हें क्या करना है, तुम्हें अपनी प्रायोरिटी रखनी है ट्वेल्थ। ट्वेल्थ को तुमने पढ़ना है, ठीक है। ट्वेल्थ में जितना टाइम लग रहा है उसको दो, ठीक है। और जो भी टाइम तुम्हें एक्स्ट्रा मिल रहा है, तुम्हें लग रहा है कि हाँ बस ये मतलब मेरे को टाइम है जो एक्स्ट्रा मिल रहा है, और जिस भी दिन का, उसको तुम अपनी 11th को दोगे, ठीक है। तो ट्वेल्थ के बाद का जितना भी टाइम तुम्हें मिल रहा है वो तुम 11th को दे रहे हो, यही है बेसिकली ट्वेल्थ सराउंड मॉडल, ठीक है। अब अगली जो टेक्निक है वो है टारगेट्स बना के पढ़ना, ठीक है। अब, अ, ये तुम ऐसा कर सकते हो कि जो वो घंटे वाला था उसको रिप्लेस करके तुम ये टारगेट वाला अप्लाई कर लो कि तुमने हर हफ्ते के लिए अपना एक चैप्टर को टारगेट बनाना है और फिर उसको कंप्लीट करना है, ठीक है। तो इस तरह से भी तुम कंप्लीट कर पाओगे। अब इसके बाद जो टेक्निक है वो जो अभी तक की सारी टेक्निक्स है सब में किसी ना किसी तरह तुम अप्लाई कर पाओगे, वो है कि रिलेटेबल टॉपिक, टॉपिक्स को पढ़ना, ठीक है। अब रिलेटेबल टॉपिक्स को क्या, अ, मतलब जैसे मान लो तुम ट्वेल्थ का पी ब्लॉक पढ़ रहे हो, ठीक है, और तुम्हें पता है कि वो पीरियोडिक टेबल से कहीं ना कहीं रिलेटेड है और तुमने पीरियोडिक टेबल अभी तक नहीं पढ़ी है, तो जैसे ही तुम्हारा वो शुरू होने वाला है उससे तुम 5 से 10 दिन पहले ही उस, अ, जो भी टॉपिक है उसको पढ़ लो, यानी पीरियोडिक टेबल को तुमने पढ़ लिया, ठीक है। इससे क्या होगा कि तुम्हारा पीरियोडिक टेबल वहां पे भी रिवाइज हो जाएगा और तुम्हारा यहाँ पे कंप्लीट भी हो जाएगा, ठीक है। और इससे एक और फायदा ये भी होगा कि जो तुम्हारी ट्वेल्थ होगी उसमें तुम्हें ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी जो 11th के टॉपिक्स हैं उनके कारण से, ठीक है।
अब कुछ टेक्निक्स जो मैं बताऊंगा वो होंगी कि अब बैकलॉग आगे कैसे प्रिवेंट करना है। तो सबसे पहली टेक्निक है अवॉइड नेक्स्ट डे सिंड्रोम, ठीक है। अब तुम भी जानते हो कई बार हमारे साथ ये होता है कि यार आज मन नहीं कर रहा, आज यार आधा दिन तो वेस्ट हो गया, चल कर कल पढ़ लेंगे, अरे ये आज रह गया चल कल कर लूँगा। ये नहीं करना है। ये जब तक तुम करते रहोगे तुम्हारे Backlogs क्रिएट होते रहेंगे धीरे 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 धीरे, और तुम्हें लास्ट में दिक्कत आएगी जरूर। तुम 11th के कर लोगे, तुम्हारे 12th के Backlogs क्रिएट हो जाएंगे, तुम्हें लास्ट में प्रॉब्लम आएगी। इसलिए इस चीज़ को अवॉइड करना है। बेसिकली वही है, प्रोकास्टिनेशन को अवॉइड करना है। कैसे अवॉइड करना है, इसके लिए ना तुम्हें क्या करना पड़ेगा, खुद के ऊपर प्रेशर बनाना पड़ेगा। इसको नॉर्मलाइज लेके मत चलो। हालांकि मैंने तुम्हें बताया कि काफ़ी एस्पिरेंट्स ये चीज़ फेस करते हैं कहीं ना कहीं, ठीक है, बट इसको तुम्हें नॉर्मलाइज नहीं करना है कि ये तो बिल्कुल नॉर्मल है। जब तुम नॉर्मल ले लोगे ना तो तुम्हारा बिल्कुल ऊपर स्ट्रेस ही नहीं रहेगा कि हाँ यार नॉर्मल है, चल रहा है जैसे चल रहा है। तुम्हें स्ट्रेस लेके चलना है कि हाँ मैं पूरी 11th अपने पीछे हूँ। तुमने वो स्ट्रेस वाला कर्व देखा है, ठीक है। जब तक तुम्हारा ऑप्टिमम स्ट्रेस नहीं रहता ना तब तक तुम एफिशिएंटली वर्क नहीं करते हो, ठीक है। तो वो स्ट्रेस तुम्हें बना के रखना है, इसलिए अपने ऊपर प्रेशर रखना है कि हाँ मैंने गलती की है, मुझे वापस उसे नहीं दोहराना, ठीक है। और यही एक बहुत बड़ा कारण था कि मैंने अपने 12th में बहुत कम Backlogs फेस किए, बिकॉज मैं जानता था मैंने जिस तरह से अपनी 11th में बर्बाद की है, 11th में काफ़ी Backlogs क्रिएट किए हैं, अगर मैं सेम चीज़ अपनी 12th में करूंगा तो मेरे Backlogs डेफिनेटली वापस क्रिएट होंगे, ठीक है। तो यही चीज़ तुम्हें भी अप्लाई करनी है Backlogs को प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है पेशेंस रखना, काम रहना, पैनिकनेस को अवॉइड करना। अब क्या हो जाता है ना कि हम बैकलॉग बैकलॉग बोल के बहुत ज़्यादा हवा क्रिएट तो कर देंगे, और फिर क्या होगा कि उसमें हम जो वो स्ट्रेस मैंने तुम्हें बताया ना, अब वो स्ट्रेस जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा कि तुम बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस लेने लग रहे हो उसके ऊपर, तब ये चीज़ दिक्कत आती है कि तुम क्या होगे, तुम उसी स्ट्रेस में डूब जाओगे, तुम बैठ के रो रहे हो कि यार बहुत बैकलॉग है, बहुत बैकलॉग है, कैसे कंप्लीट करूँगा, कैसे कंप्लीट करूँगा, लेकिन तुम अपने काम पे फोकस ही नहीं कर रहे। तो उससे क्या होगा, तुम्हारा जो अभी का काम है वो भी तुम नहीं कर रहे हो, जो पहले का तुम्हारा रहा हुआ है वो तो है ही, तो वो ऊपर इकट्ठा होता जाएगा और वो Backlogs तुम्हारे बढ़ते ही जाएंगे, ठीक है। इसलिए पेशेंस रहते, पेशेंस रखते हुए काम करना है और अपने काम पे ज़्यादा फोकस करना है, ना कि रोने धोने से हो गया कोई बात नहीं, उसको कंप्लीट कैसे करना है वो तुम्हारा मेन फोकस होना चाहिए, ठीक है। सो यही थी आज की वीडियो। मैंने इसमें काफ़ी ज़्यादा वही टेक्निक्स बताई हैं जो मैंने खुद पे अप्लाई की थी, जो मुझे काम करती हुई दिखाई दी, और ऐसी जो टेक्निक्स जो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं वही मैंने तुम्हें बताई हैं, ठीक है। तो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें 21 डेज इसको फॉलो करना है और 21 डेज बाद मैं तुम्हारे कमेंट्स का इंतजार करूंगा कि तुम्हें वो टेक्निक काम आई नहीं आई, क्या तुम्हें अच्छी चीज़ लगी, क्या उसमें ख़राब लगा, वो सब तुम्हें बताना है मुझे, ठीक है। तो 21 दिन बाद जो कमेंट्स के बौछार आएंगे मैं उनका वेट करूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।